नमस्कार। Bhabani Bhattacharya पर एक वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ और अगर आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आते हैं तो आपको उसी वीडियो के आधार पर लिखना है। थोड़ा सा उनका लाइफ का इंट्रोडक्शन देना है और उनके वर्क्स के बारे में लिखना है, जैसा मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया था। और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थोड़े से हम देख लेते हैं, लेकिन वो वीडियो आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है। पहला क्वेश्चन है, Bhabani Bhattacharya won the Sahitya Akademi award for, यानी Bhabani Bhattacharya ने साहित्य अकेडमी अवार्ड जीता था किस नॉवल के लिए, यानी उन, उनके किस वर्क के लिए उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला। चार ऑप्शंस आपके हैं, music for Mohini, so many hungers, shadow from Ladakh और he who rides a tiger. तो इनमें से सही ऑप्शन है सी, शैडो फ्रॉम लद्दाख। और ये जो नॉवल है उनका, ये इंडो चाइना वॉर पर लिखा हुआ है और इसी नॉवल के लिए उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला था। नेक्स्ट है ही वॉज बॉर्न एट, यानी कि Bhabani Bhattacharya was born at, कहाँ पैदा हुए थे Bhabani Bhattacharya? आगरा, वाराणसी, भागलपुर, कैलकाटा। तो यहाँ आपका सही जवाब है भागलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है on which date and year he was born, वो किस तारीख और साल में पैदा हुए? चार ऑप्शन आपके हैं, tenth November 1905, twentieth December 1907, eighteenth August 1906 या टेंथ नवंबर 1906। तो देखिए ये जो है आपने कोई ईयर तो याद ही होगा 1906, लेकिन यहाँ थोड़ा डिफ़िकल्ट कर दिया ये क्वेश्चन। 1906 दो जगह <coughs> दे दिया, दो ऑप्शंस में। तो सही उत्तर है टेंथ नवंबर 1906। हालांकि एग्ज़ाम में ऐसा नहीं आना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आता है आप ध्यान रखें। Next question, from where did Bhabani Bhattacharya receive his doctoral degree? तो Bhabani Bhattacharya को अपनी डॉक्टोरल डिग्री यानी पीएचडी कहाँ से उनको प्राप्त हुई? Patna university, Calcutta university, Nalanda university या यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन। तो उनको अपनी डॉक्टोरल डिग्री जो मिली वो यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है which poem of Tagore was translated by him, यानी टैगोर की कौन सी कविता उनके द्वारा अनुवादित की गई थी? ऑप्शंस हैं आपके the golden threshold, Gitanjali, the golden boat, none of these.
तो ये उनकी कविताओं के कलेक्शन हैं, संग्रह हैं। The golden threshold नाम से है, गीतांजलि के नाम से है, the golden boat के नाम से है। तो इनमें से कौन सा ट्रांसलेट किया था Bhabani Bhattacharya ने? तो इसका सही जवाब है the golden boat. Next question है, in which year he who rides a tiger was published? यानी he who rides a tiger जो नॉवल है ये किस साल पब्लिश हुआ? तो पिछले वीडियो में भी आपने देखा था आ, किस साल पब्लिश हुआ था। आपके ऑप्शंस हैं 1954, 1956, 1955, 1957। तो इसका सही जवाब है 1954। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of his novels strikes upon superstition? देखिए थोड़ी सी स्पेलिंग्स में यहाँ पर मिस्टेक है, S T R I K E S होना चाहिए। Which of his novels strikes upon superstition, तो उनका कौन सा नॉवल है जो कि सुपरस्टिशन यानी कि अंधविश्वास पर स्ट्राइक करता है, यानी कि चोट करता है। तो Indian Cavalcade, Gandhi the writer, he who rides a tiger या फिर म्यूज़िक फॉर मोहिनी। आपको याद होगा पिछले वीडियो में हमने उनके वर्क्स को डिस्कस किया था। तो जब हम डिस्कस कर रहे थे तो he who rides a tiger के बारे में जब डिस्कस किया था आपको याद होगा कि वहाँ नहीं सॉरी, ये जो music for Mohini, he who rides a tiger में तो बात हुई थी कास्ट सिस्टम की, कास्ट सिस्टम पर उन्होंने स्ट्राइक किया था। लेकिन सुपरस्टिशंस पर उन्होंने जो स्ट्राइक किया था वो म्यूज़िक फॉर मोहिनी में किया था। आपको याद होगा कि यहाँ जो मोहिनी की सास है यानी मदर इन लॉ, वो बहुत सुपरस्टिशियस है कि मेरा बेटा मर जाएगा तो अगर एक साल के अंदर माँ नहीं बनी, जल्दी से माँ नहीं बनी तो ऐसे करके बहुत टॉर्चर करती है वो अपनी बहू को। तो ये सुपरस्टिशंस हैं, अंधविश्वास हैं जिन पर चोट की है Bhabani Bhattacharya ने अपने नॉवल म्यूज़िक फॉर मोहिनी में। और he who rides a tiger में उन्होंने चोट की है कास्ट सिस्टम पर। ये क्वेश्चन भी अभी आएगा, देखिए। अपना तब तक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the name of Mohini's husband? तो ये जो म्यूज़िक फॉर मोहिनी है उसमें मोहिनी के हस्बैंड का क्या नाम है? ऑप्शंस हैं जयदेव, दिनेश, जयसिंह, मोहन। तो इसमें सही ऑप्शन है जयदेव। मोहिनी के हस्बैंड का नाम वहाँ जयदेव है। तो जयदेव की जो माँ है वो बहुत सुपरस्टिशियस है और वो मोहिनी को बहुत परेशान करती है।
Next, which of his novels is a satire on casteism. हाँ, ये आया जो मैं गलती से यहाँ आपको बता गई थी कि कौन सा, which of the which of his novel यानी कौन सा नॉवल Bhabani Bhattacharya का is a satire, एक व्यंग है ऑन कास्टिज्म यानी जातिवाद पर, जाति प्रथा पर। तो यहाँ आपके ऑप्शन है he who rides a tiger, music for Mohini, so many hungers और अ गॉडेस नेम्ड लक्ष्मी। तो सही जवाब हम पहले ही यहाँ डिस्कस कर चुके हैं, he who rides a tiger. इसमें कास्ट सिस्टम पर सटायर है, कास्ट सिस्टम पर वार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इन विच ईयर यानी किस साल the shadow from Ladakh was published. तो शैडो फ्रॉम लद्दाख किस साल प्रकाशित हुआ? ऑप्शंस हैं हमारे पास 1964, 1966, 1965 और 1967। तो इसमें सही ऑप्शन है 1966। Then next question, what was the name of Bhabani Bhattacharya's wife या, या फिर वाइफ ऑफ Bhabani Bhattacharya. तो उनकी पत्नी का क्या नाम था? Bhabani Bhattacharya की पत्नी का नाम क्या था? सरला, मोहिनी, सलिल, मृणालिनी। मृणालिनी के बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हैं, दोनों पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि श्री अरविंदो की जो वाइफ हैं उनका नाम भी मृणालिनी था और रविन्द्रनाथ टैगोर की वाइफ का नाम भी मृणालिनी था। लेकिन Bhabani Bhattacharya की वाइफ का नाम क्या था? सलिल। तो ये आपको याद रखना है, उनकी वाइफ का नाम सलिल था। Next, in which country did Bhabani Bhattacharya die? Did लगता है तो डाइड नहीं लगता। देखिए फिर से एक बुक में मिस्टेक है, तो डिड जब आता है तो डाई आता है, डाइड नहीं आता। तो Bhabani Bhattacharya की मृत्यु किस देश में हुई? यूएस, जर्मनी, यूके या फिर इंडिया? इसका सही उत्तर है यूएस, अमेरिका में उनकी मृत्यु हुई थी। Next question, with whom he was impressed. With whom यानी किस से, he was impressed वो प्रभावित थे, at University of London, London University में किससे प्रभावित हुए वो? चार ऑप्शन है आपके, W B Yeats, Harold Pinter, Harold Laski, none of these. तो Bhabani Bhattacharya के वहाँ पर टीचर थे हेरोल्ड लास्की, और हेरोल्ड लास्की से Bhabani Bhattacharya बहुत प्रभावित हुए। In which department did Bhabani Bhattacharya work at Washington DC? तो वॉशिंगटन डीसी में Bhabani Bhattacharya किस विभाग में काम करते थे? कॉलेज में, इंडियन एम्बेसी में, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट में या फिर नन ऑफ़ these. तो पिछला वीडियो अगर आपने देखा है तो आपको याद होगा कि वो इंडियन एम्बेसी में प्रेस अटैची थे, यानी प्रेस को संभालना उनका काम था इंडियन एम्बेसी में। तो इसका सही ऑप्शन है इंडियन एम्बेसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, where did he work as a visiting professor? तो एक विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में वो कहाँ काम करते थे? University of Hawaii, University of London, Indian Embassy, Patna University. तो विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में वो यूनिवर्सिटी ऑफ हवाई में काम करते थे। इंडियन एम्बेसी में तो वो प्रेस अटैची थे। तो इसका सही उत्तर है यूनिवर्सिटी ऑफ हवाई। नेक्स्ट है इन which work, यानी किस रचना में द हिस्टोरिकल स्केचेस यानी ऐतिहासिक स्केच वर पब्लिश्ड, प्रकाशित हुए थे। ऑप्शंस हैं आपके so many hungers, shadows from Ladakh, Gandhi the writer या फिर इंडियन कैवलकेड। तो इसका सही उत्तर है इंडियन कैवलकेड, यानी ये एक हिस्टोरिकल ऐतिहासिक रचना है, इतिहास पर आधारित है। नेक्स्ट है which novel deals with China invasion, यानी कौन सा उपन्यास है जो चीन के आक्रमण से संबंधित है। इन्वेजन मीन्स आक्रमण, तो चीन के आक्रमण से संबंधित कौन सा उपन्यास है उनका? ऑप्शंस हैं आपके so many hungers, desperate women, shadows from Ladakh और अ गॉडेस नेम्ड गोल्ड। तो इसका सही उत्तर है शेडोज फ्रॉम लद्दाख, ये इंडो चाइना वॉर से रिलेटेड है। Next, in which year did Indo China war take place? तो इंडो चाइना वॉर किस साल हुआ था? तो ऑप्शंस हैं आपके 1960, 1962, 1961 और 1965। तो इसका सही जवाब है 1962। ये वैसे भी जीके का सवाल है तो आपको पता होना चाहिए, आपसे पूछा जा सकता है। आ, भले ही आपको शेडो फ्रॉम लद्दाख के बारे में वैसे तो पता होना ही चाहिए क्योंकि आ, उनको इसके लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है, तो भी आपको मालूम होना चाहिए। और आ, ये जो बुक है रिलेटेड है इंडो चाइना वार से, इतना भी पता होना चाहिए। और इंडो चाइना वॉर हुआ कब, ये तो वैसे भी जीके का सवाल है, तो आपको इसकी डेट ज़रूर मालूम होनी चाहिए, 1962। तो ये सही जवाब है और ये एक कंपैरेटिवली आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट देखते हैं, जो कि हमारे पास लास्ट क्वेश्चन भी है। What are the chief characteristics of his novels यानी उनके नॉवेल्स की मुख्य विशेषताएँ क्या हैं? और ऑप्शंस है हमारे पास स्ट्राइक ऑन सोशल एंड्स यानी वो वॉर करते हैं जो सामाजिक एंड्स की जगह बुराइयाँ भी रख सकते हैं social evils socio political scenario जो सामाजिक राजनीतिक सीनेरियो है, जो परिदृश्य है, उस पर वो उनका उनके नॉवेल्स का, की विशेषता है, या फिर सिंबॉलिज्म यानी प्रतीकात्मकता उनके नॉवेल्स की विशेषता है। और चौथा ऑप्शन आपके पास है ऑल ऑफ़ these. तो ज़ाहिर सी बात है कि उनके नॉवेल्स की ये सारी विशेषताएँ हैं, यानी सामाजिक विषयों पर भी वो लिखते हैं, सोशो पॉलिटिकल सीनेरियो सामाजिक राजनीतिक विषयों पर लिखते हैं और प्रतीकात्मकता भी है उनके नॉवेल्स में। तो आपका ऑप्शन होगा डी, जो कि सही ऑप्शन है। इसके साथ ही ये वीडियो हम यहाँ समाप्त करते हैं। धन्यवाद।